जैहिन दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त के भी और Current Affairs 2020 के लिए एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है तो आपके इस वीडियो में हम अमेरिका की जो भी राष्टपती रही है या फिर अमेरिका के राष्टपती चुनाओ से सम्मंदित सभी प्रशनों को डिसकस करेंगे तो ये ऐसे प्रशन है जो कि पहले भी आपकी परिच्छाओं में पूछे गए हैं और आने वाले समय में भी आपकी परिच्छाओं में पूछे जाएंगे तो इसलिए पूरे वीडियो को बहुत ही ध्यान से दिखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में सेर जरूर कीजिएगा वैसे अमेरिका के उपर दो वीडियो मैं आलरडी बना चुका हूँ जिसमें एक में अमेरिका के राष्टपती के चुनाओ की परकरिया मैंने आपको बताई है और दूसरे वीडियो में अमेरिका के कम्प्लीट जीकी को मैंने डिसकस किया है तो उन दोनों वीडियो के लिंक भी आपको मिल जाएगे डिस्क्रिप्शन में वहां से आप उन वीडियो को भी चाहें तो देख सकते हैं तो चलिए अब इस वीडियो की हम सुरुआत करते हैं तो पहला प्रेशन तो यही है कि अमेरिका में जो राष्टपती का चुनाओ होता है वह नौंबर माह में किस दिन होता है तो आपको ध्यान रखना है कि नौंबर माह का जो पहला मंगलवार होता है यानि कि फर्ष्ट ट्यूजडे को अमेरिका के राष्टपती का चुनाओ आउजित होता है नौंबर माह में तो इस प्रेशन का आप्सन भी करेट होगा लेकिन यहाँ पर भी एक छोटा सा पीच है जो कि आपको ध्यान रखना है अमेरिका में राष्टपती का जो चुनाओ है वह मैंने तो आपको बता दिया कि पहले मंगलवार को होता है लेकिन यहाँ पर जो पहला मंगलवार होगा उसके पहले सोमवार भी आना चाहिए सोमवार आने का मतलब यह नहीं है कि वह सोमवार पिछले महिने यानि कि अक्टूबर कर रहा हो इसका मतलब यह है कि अमेरिका के राष्टपती का चुनाओ नॉम्बर माह में उस पहले मंगलवार को होगा जिसके पहले एक सोमवार नॉम्बर महीने में आ चुका हो इसको थोड़ा समझते हैं एक्जामपल के जरीए माल लिजिए कि किसी वर्ष एक नॉम्बर को आ जाता है मंगलवार तो इस मंगलवार को राष्टपती का चुनाओ आयोजित नहीं किया जाएगा उसके बाद में जब पहला सोमवार आएगा नॉम्बर माह का और उसके बाद में जो मंगलवार आएगा उस मंगलवार को आयोजित किया जाता है अमेरिका के राश्टपती पद का चुनाओ तो ये आपको ध्यां रखना है तो 2020 में 3 लुमबर को इसका आयोजन किया जाना है अगला प्रश्न है अमेरिका के पहले राष्टपती कौन थे तो आप ध्यान रखेंगे कि अमेरिका के पहले राष्टपती थे जॉर्ज वासिंगटन तो इस प्रश्न का option C correct होगा अमेरिका को आजादी मिली थी बेटन से किस से बेटन से आजादी मिली थी और उसके बार में अमेरिका में सम्विधान का निर्माड हुआ था, सम्विधान लागू हुआ था और उसी समय जॉर्ज वासिंगटन जो की अमेरिका की आजादी की एक अहम नेता थे, वे बने थे अमेरिका के पहले राश्पती, तो 30 अपरेल 1789 से ले करके 1797 तक दो कारिका तक अमेरिका के राश्पती रहे थे, जार्ज वासिंगटन, तो इनका नाम आपको जरूर ध्यान रखना है, अगला प्रशने, अमेरिका के जो राश्पती होती हैं, इनका कारिकाल कितने वर्सों का होता है, तो इनका कारिकाल होता है, चार वर्सों का, यानि कि इस प्रशन है कि वे व्यक्ति भारत के नागरिक होनी चाहिए लेकिन अमेरिका का राश्पती का चुनाव अगर आप लड़ना चाहते हैं तो वहाँ पर प्रावधान है कि आप जन्म से ही अमेरिका का नागरिक हुए रहना चाहिए यानि कि अगर आप जन्म से अमेरिका के नागरिक होंगे तब ही वहां के राश्टपती का चुनाव लड़ सकते हैं राश्टपती का कारेकाल चार वर्सों का होता है और जिस प्रकार से हमारे यहां पर राश्टपती के लिए मिनमम एज है 35 वर्स उसी प्रकार से वहाँ पर भी 35 वर्ष रखी गई है तो ये सारी चीजें यहाँ से आपको यादखनी है अगला प्रशने कोई भी व्यक्ति अधिक्तम कितने टर्म के लिए अमेरिका का राश्टपती बन सकता है अब जैसे हम अपने यहाँ के राश्टपती की बात करती है तो कोई भी व्यक्ति जितनी बार चाहे उतनी बार राश्टपती बन का चुनाव लड़ सकता है और वहां हमारे देश का राश्टपती रह सकता है लेकिन अमेरिका में ये प्रावधान किया गया है कि कोई भी व्यक्ति अधिक्तम दो टर्म के लिए ही राश्टपती रह सकता है यानि कि माले ये कोई व्यक्ति चुनाव जीतता है तो यह अगले चार वरसों तक राश्टपती होगा उसके बाद में फिर चुनाव जीतता है तो अगले चार वरसों तक रहेगा यानि कि maximum वह आठ वर्सों तक ही अमेरिका का राश्ट्पती रह सकता है तो ये आपको यहाँ पर ध्यार रखना है और बाइश्मा सम्मिधान संसोधन हुआ था 1951 या 2 में हुआ था ये उसके द्वारा ये व्यवस्ता कर दी गई थी कि राश्ट्पती का जो टर्म है वह मात्र होगा दो बार के लिए अगला प्रश्ण है अमेरिका के पहले राश्ट्पती जिनका निधन उनके कारिकाल के दोरान हुआ था वे कौन थे अमेरिका के पहले राश्ट्पती जिनका निधन उनके कारेकाल के दोरान हुआ था इनका नाम है बिलियम हेनरी हैरिसन तो इस प्रेशन का option ए कैप होगा, तो ये अमेर्यका के 9 नमबर के राश्बती रहे थे और मातर 31 दिनों तक इन्हों ने अमेरिका के राश्पती के रूप में कारी किया था तो यहां से आपको एक प्रशन ये भी ध्यार रखना है कि अमेरिका के राश्पती का जो पूरा इतिहास रहा है उनमें सबसे कम समय तक राश्पती के रूप में कारी किया है बिलियम हेनरी हैरिसन ने इनके बारे में आपको जरूर ध्यान लखना है कि ये अमेरिका के 90 नम्बर के राष्पती थे और मात 31 दिनों के लिए राष्पती ये चुने गए थे अमेरिका के अगला प्रशन है अब्राहम लिंकन जो की अमेरिका के सबसे प्रसिद राश्पतियों में से एक हैं किस नंबर की अमेरिकी राश्पती थे तो ये प्रशन भी अलड़ी परिच्छा में पूछा जा चुका है ध्यां बखेंगे ये थे 16 नंबर के राश्पती यानि कि इस प्रशन का आप्शन भी करेक्ट होगा तो 4 मार्च 1861 से लेकर के 15 अप्रेल 1865 तक ये अमेरिका के राश्पती रहे थे और इनके बारे में आपको ये ध्यां रखना है कि इन्हों ने अपना पहला टर्म कंप्लीट किया था और इनके दूसरे टर्म की सुरुआद भी यहां पर हो गई थे उसी दौरान 15 अप्रेल 1865 को एक अमेरिका के स्टेज एक्टर थे जिनका नाम था जान बिलकेस बोट और इन्ही के दौरां गोली मार करके हत्या कर दी गई थी अब्राहम लिंकन साहब की अब्राहम लिंकन के हत्या जो में क्योंकि थी? क्योंकि अमेरिका में जो दास पर्था थी उसका काफे लंबा इतिहास रहा है और उसके लिए एक पूरा सिविल वार चला था अमेरिका में और अब्राहम लिंकन ने उस दास पर्था को हटाने की घोशना की थी तो इसलिए इन पर राश्पती पत के उमीदवार है रिपब्लिकन पार्टी से तो इस प्रेशन का option D correct होगा अब आपको ये ध्यान रखना है जो कि आपको ध्यान ही होगा कि डोनाल ट्रम्प जो यहाँ पर मुस्कुरा रहे हैं ये इस समय भी अमेरिका की राश्पती है तो रिपब्लिकन पार्टी ने एक बार फ़र से डोनाल ट्रम्प को यहाँ पर अपना उमीदवार बनाया है जबकि माइक पेंस जो कि अमेरिका के वर्तमार में उपर राश्पती है ये उपर राश्पती पत के उमीदवार है रिपब्लिकन पार्टी से और ये प्रेशने काफी जादा महत्मों ने ध्याना किएगा डोनाल ट्रम्प राश्टपती पद के और माइक पेंस उपर राश्टपती पद के उमिद्वार है रिपब्लिकन पार्टी से अगला प्रेशने वर्स 2020 के राश्टपती चुनाव में डेमोक्रेटिक पद के उमिद्वार कौन है तो ये है जो बाइडन साहब तो इस प्रेशन का अपसन सी करेक्ट होगा तो देमोक्रेटिक पार्टी ने उपर राश्टपती पद का उमिद्वार बनाया है कमला हैरिस को और जो बाइडन को राश्पती पद का उम्मिद्वार बनाया है। तो इन चारों के नाम आपको ध्यार रखने हैं। डोनल्ड टरम्प की, माइक पेंस की, इसके अलामा, जो बाइडन की और कमला हैरेस का। तो सभी के नाम आपको यहाँ पर ध्यार रखने हैं। और यहाँ पर एक चीज मैं बता दूँ कि मुख्य रूप से अमेरिका में जो राश्पती का चुनाव होता है, उसमें आपको दो पार्टियां देखने को मिलेंगे। एक तो है देमोक्रेटिक पार्टि यानि कि जो बाइडन वाली जिसका चुनाव निसान है गधा। और एक है रिपब्लिकन पार्टि यानि कि डोनाल ट्रम्प वाली जिसका चुनाव निसान है हाथी, तो चुनाव निसान भी हाँ यहाँ पर ध्यान रखेंगे। सबसे अधिक समय तक अमेरिका के राष्टपती के रूप में किसने कार्य किया था। इसरी बार बने और उसके बाद में तीसरा समाप्त हुआ चौथी बार ये राश्पती बन गये थे और चौथे कारेकाल के दोरान ही इनका निधन हो गया था तो आपको ध्यार रखना है कि 12 वर्सों से कुछ जादा समय के लिए Franklin D. Roosevelt यहां पर अमेरिका के राश्पती रहे थे और इसी के कुछ समय बाद ही संसोधन होता है जिसके बाद में fix term की विवस्ता कर दी जाते है राश्पती पद के लिए अगला प्रेशन है अमेरिका की संसत का क्या नाम है तो ध्यान रखेंगे अमेरिका की जो संसत इसका नाम है कांग्रेस तो इस प्रेशन का option भी correct होगा तो अमेरिका के संसंद में आपको दो सदन देखने को मिलेंगी जिस प्रकार से हमारे यहाँ पर दो सदन है लोग सभा और राजी सभा उसी प्रकार से वहाँ पर भी दो सदन है तो जो यहाँ का उच्छ सदन है उसे हम लोग सिनेट कहते हैं सिनिट कहा जाता है उसको जिसमें आपको कुल मिला करके 100 सीटे देखने को मिलती है और इसमें प्रतेक राजी को 2 सीट दी गई है उसी प्रकार से जो यहां का निचला सदन है जिसे हम लोग निम्नि सदन कहते हैं इसे हाउस आप रप्रजेंटेटिप की नाम से जाना जाता है और इसमें आपको कुल 535 सीटे देखने को मिलेंगी तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है कि क्या नाम है यहां की संसत का सदन के कौन कौन से नाम है और उन सदन में पार्टिकुलर सीटे कितनी है क्योंकि यह सारे प्रशन आपकी परिच्छा में औरडी पूचे गए एक यहां पर संसत का नाम दिया है जिसका नाम है डायET तो यह किस देशकी है उसका नाम आपको नीचे कमेंट में लिखना है अगला प्रशन है अमेरिका में किस संविधान संसोधन के द्वारा राश्पती पद का जो कारिकाल है उसको दो बार के लिए फिक्स कर दिया गया तो ये मैंने आपको बताया कि जो यहाँ पर 22 सम्मिधान संसोधन हुआ था 1951 में कम 1951 में हुआ था उसके द्वारा ये चीजें यहाँ पर फिक्स कर दी गए थी कि अगर कोई व्यक्ति चाहे तो वह maximum दो बार के लिए अमेरिका का राश्पती बन सकता है और ये आपको जरू ध्यान रखना है अगला प्रशन है पहली बार किस अमेरिकी राश्पती पर महाभ्योग की प्रक्रिया चलाई गए थी जिसे हम लोग impeachment का process कहते हैं तो impeachment का प्रक्रिया जो हमारे सम्मिधान में है वह भी हमने लिया है अमेरिकी सम्मिधान से ही और यहाँ पर Andrew Johnson अमेरिका के पहले राश्पती हैं जिनके बिरुद impeachment की प्रक्रिया चलाई गई थी हाला कि यह सिनेट में एक ओट कम होने की कारण पूरी नहीं हो पाय थी यानिकि impeach नहीं हो पाय थे यह लेकिन पहले अमेरिका के राश्पती बने थे जिन पर महाभ्योग की प्रक्रिया चलाई गई थ इस प्रेशन का option D correct होगा तो Andrew Johnson की बात करते हैं तो अमेरिका की 17 नंबर के राष्टपती थे और लगभग 1968 के दोरान इनके उपर impeachment की प्रकरिया चलाई गए थी तो जैसे हमारे हाँ पर impeachment का process होता है उसी प्रकार का process आपको अमेरिका में भी देखने को मिलेगा तो Andrew Johnson पहले थे Bill Clinton पर चला था December 1998 में अगर आपको याद हो तो Donald Trump के उपर भी December 2019 में महाभ्योग की प्रकरिया चलाई गए थी तो कुल मिला करके अमेरिका के धिहास में तीन राष्पती रहे हैं जिनके विरुद impeachment के प्रकरिया चलाई गई है हाला कि इन में से किसी भी राष्पती को अभी तक पद से बिमुक्त नहीं किया गया है impeachment process के दोरा तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है अगला प्रशन है भारत की यात्रा पर आने वाले पहले अमेरिकी राष्पती कौन थे इनका नाम था Dwight D. Eisenhower क्या नाम था Dwight D. Eisenhower जो कि 1958 में जब जवाहल नाल नहरू जी हमारे यहां के PM थे उस दोरान भारत की यात्रा पर आये थे और इस प्रकार से ये भारत की यात्रा पर आने वाले पहले अमेरिकी राष्पती थे अभी तक के इतिहास के अगर हम लोग बात करें तो कुल साथ अमेरिकी राष्पती ऐसे रहे हैं जो कि भारत के दोरे पर आ चुकी हैं जिन में Dwight D. Eisenhower ये रहते पहले स्थान पर यानि कि सबसे पहली बार आये थे बराक उबामा का नाम आपको इसलिए ध्यार रखना है क्योंकि ये दो बार भारत के दोरे पर आने वाले अमेरिका के पहले राष्पती हैं तो 2010 में एक बार आये थे और 2015 में ये आये थे और डोनाल्ड टंप यानि कि टंप चचा 2020 में हमारे यहां पर आये थे अमेरिका के पहले उपराष्पती कौन थे यानि कि जब जॉर्ज डबलू वासिंगटन यहां के राष्पती बने थे उस समय उपराष्पती कौन थे तो ये थे जॉन एडम्स कौन थे? जॉन एडम्स थे यानि कि इस प्रेशन का option सी correct होगा तो जॉन एडम्स की बात करते हैं तो 1789 से लेकर के 1797 तक अमेरिका की ये पहले उपराश्टपती रहे थे और उसके बाद में 1797 से लेकर के 1801 तक अमेरिका के दूसरे राश्टपती रहे थे जॉन एडम्स तो इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है अगला प्रेशन है डोनाल ट्रम्प अमेरिका के किस नम्मर के राश्टपती है तो ये हैं आपके 45 नम्मर के राश्टपती यानि कि इस प्रेशन का option भी correct होगा तो 20 जून 2017 को डोनाल ट्रम्प अमेरिका के 45 राश्टपती बने थे अब आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि माल लिजिये कोई भी व्यक्ति दो कारेकाल के लिए अमेरिका का राश्टपती बन जाता है तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होगा कि यहाँ पर हम लोग उसे दो बार के राश्टपती के रूप में काउंट करेंगे जैसे कि माल लिजिये ट्रम्प है ये 45 नमबर के राश्टपती बने थे और 2020 में भी ये राश्टपती बन जाते हैं तो हम इनको 45 राश्टपती के रूप में ही संबोधित करेंगे इसके बाद में जब कोई नया बेक्ती अगली बार राश्टपती बनेगा तो वो होगा 46 नमबर का राश्टपती जैसे कि अगर हम लोग बराक उमावा जी की बात करती हैं तो वो थे 44 नमबर के राश्टपती और वो भी दो बार अमेरिका के राश्टपती बने थे अगला प्रशन है अमेरिका में राश्टपती के कारेकाल के दोरान अगर उनका निधन हो जाता है तो उपर राश्टपती कितने समय के लिए राश्टपती बनता है तो आपको ध्यान रखना है कि जो भी उस राश्ट्पती का कारेकाल बचा होगा उस पूरे कारेकाल के लिए उपर राश्ट्पती यहां पर राश्ट्पती के रूप में कारे करता है यानि कि इस प्रश्ण का option भी correct होगा अब थोड़ा से देखते हैं हमारे यहां पर process क्या है देखिए हमारे यहां पर अगर किसी कारणवस राश्ट्पती का पदरिक्थ हो जाता है उस इस्तिती में जो उपर राश्ट्पती होता है वह राश्ट्पती के रूप में कारे करता है छे महीने तक और उसी छे महीने के वीतर नए राश्ट्पती का चेन किया जाना अवस्यक है लेकिन अमेरिका में ऐसा प्रोसेस नहीं है मान लीजिए कोई भी व्यक्ति दो साल राश्ट्पती रहा उसके बाद में उसके डेथ हो गई तो जो यहां पर उपराश्ट्पती होगा वह अगले दो सालों तक देखने को मिलेंगे अमेरिका में अगला प्रश्ण है 1783 में आजाद हुए अमेरिका में कुल कितने राज्य थे तो यह प्रश्ण भी काफे जादा महत्पूर है जब अमेरिका आजाद हुआ था 1783 में उस समय यहां पर कुल मिला करके 13 राज्य थे कितने कुल मिला करके यह यहां पर राज्यों की संख्याती 13 और यह 13 राज्य आप यहां पर देख सकते हैं तो इस प्रश्न का option A correct होगा अगला प्रश्न है जो कि कई बार परिच्छाओं में औरडी पूछा जा चुका है सर्ब पर्थम किस अमेर्की राज्टपती को नोबल सांती पुरस्कार से सम्मानित किया गया था यानि कि पहले अमेर्की राज्टपती कौन थे जिनको नोबल पीस प्राइज मिला हुआ था इनका नाम है थियोडर रूजवेल्ट तो इस प्रश्न का option B correct होगा अब यहाँ पर आपको बिल्कुल कनफ्यूज नहीं होना है फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के नाम से वे अमेरिका के सबसे अधिक समय तक राज्टपती के रूप में कार किये थे जबकि अगर हम लोग थियोडर रूजवेल्ट की बात करते हैं तो यह पहले अमेरिकी राश्टपती हैं जिनको नोबल सांती पुरस्कार मिला था तो इस प्रैश्न का option B correct होगा अब थियोडर रूजवेल्ट की बात करते हैं तो यह 26 नमर के राश्टपती थे अमेरिका के और 1906 में इन्हें सांती के चित में नोबल पुरस्कार मिला था और पुरस्कार क्यों मिला था क्योंकि जो जापान और रूस के बीच में युद्ध हो रहा था उसमें इन्होंने मेडियेटर का काम किया था और उस युद्ध के ओपर बिराम लगाया था और इसलिए 1906 में इनको नोबल पीस प्राइज मिला था अमेरिका में अभी तक कुल मिला करके चार राश्पती ऐसे हुए हैं जिनको नोबल पीस पुरसकार मिला हुआ है तो ओड्रो विल्सन है जिनको 1999 में मिला था प्रतम विस्तु यूद रोकने के लिए जिमी कारिटर को मिला था 2002 में और बराक अबामा जी को 2009 में नोबल पीस पुरसकार मिला हुआ था तो ये सारी चीजें आपको यहां से ध्यार रखनी है बाकी थियोडे रोजबेल्ट के बारे में आपको ये ध्यार रखना है कि यह दुनिया के पहले ऐसे राजनेता है जिनको नोबल पीस प्राइज मिला है इससे पहले किसी भी राजनेता को ये पीस प्राइज नहीं मिला था अगला प्रशन है अमेरिका की जो राश्पती होती हैं उनका जो निर्वाचक मंडल होता है यानि कि जो उनका electoral college होता है उसमें कुल कितने member होते हैं आपको ध्यार रखना है इसमें कुल होते हैं 538 member कितने 538 member होते हैं यहाँ पर निर्वाचक मंडल में अब बिल्कुल आपको यहाँ पर confused नहीं होना है कि जो हमारा यहाँ का सदन है उसमें आपको अलग member देखने को मिलेंगे और जो निर्वाचक मंडल है यहाँ पर आपको अलग से member देखने को मिलते हैं जैसे कि वहाँ पर जो उच्च सदन है सिनेट जिसे हम लोग कहते हैं उसमें आपको 100 मेंबर मिलेंगे और जो वहां का निम्र सदन है जिसे में लोग house आप representative कहते हैं वहां पर मिलते हैं 435 जबकि इन दोनों को जोड़ते हैं तो होता है हमारा 535 लेकिन कुल निर्वाचक के संख्या होती है 538 ये आपको यहां पर ध्या रखना है तो US के जो हमारे नागरिक हैं वह यहां पर electors का chain करते हैं और फिर इन electors के द्वारा उस particular राष्टपती का chain किया जाता है तो ये आपको यहां पर ध्या रखना है और जो कोई भी 270 मत को यहां पर प्राप्त कर लेता है वह अमेरिका का राष्टपती बन जाता है तो ये चीज़ें आपको ध्या रखनी है पाकी अमेरिका के राष्टपती के बारे में आप यह ध्या रखेंगे कि अमेरिका का जो भी राष्टपती चुना जाता है वह अगले वर्स 20 जनवरी को अपनी सपत लेता है जैसे कि इस वर्ष जब चुनाव संपन हो जाएंगे उसके बाद में फाइनली जाकर के 20 जनवरी को जो भी राष्टपती बनेगा वह अपने पद की सपत लेगा अगला प्रशन है अमेरिका का राष्टे खेल क्या है तो अमेरिका का राष्टे खेल है बेस बॉल क्या है बेस बॉल अमेरिका का राष्टे खेल है अगला प्रशन है अमेरिका प्रतेक वर्ष अपना सुद्नता दिवस कब मनाता है ये प्रशन भी कई बार पूशा जाज़ा है कि अमेरिका आजाद हुआ था 1783 में, लेकिन गोशना हो गयी थी 1776 में ही, अगला प्रेशन है, अमेरिका में जो सरकार की सासन प्रणाली है, वह किस प्रकार की है, जैसे हमारे यहाँ पर प्रेवांन्तरी सिस्टम है, कीन की बात करते हैं तो सरकार का इसके साथ साथ राज दोनों का प्रमुख होता है हमारे यहाँ पर जो राश्पती महोते होते हैं वह राज के प्रमुख होते हैं और सरकार का प्रमुख होता है प्रधान मंत्री लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं है वहां का जो राश्पती होता है वह सबसे ज़्याद कि इस प्रशन का option D correct होगा और आपको ध्यार रखना है कि जब अमेरिका आजाद हुआ उसके बाद में Philadelphia सम्मिलन नाम से यानि कि Philadelphia Convention नाम से एक यहाँ पर समित गठित की गई थी जिसके द्वारा अमेरिका का सम्मिधान लिखा गया था और ये दुनिया का पहला लिखिस सम्मिधान भी है मूल सम्मिधान जो अमेरिका का लिखा गया था उसमें आपको एक प्रेम्बल देखने को मिलेगा और इसमें साथ आर्टिकल थे कितने मात्र साथ आर्टिकल थी यहाँ पर अमेरिका के सम्मिधान में अमेरिका में किस सम्मिधान संसूधन के द्वारा दास प्रथा यानि कि जो सलेवरी है उसकी समापती हुई थी तो इस संसूधन का नाम है 13th सम्मिधान संसूधन यानि कि 13th constitutional amendment और इस प्रशन का option भी correct होगा तो 6 December 1665 को अमेरिका के सम्मिधान में 13th संसूधन किया गया और इसी के द्वारा अमेरिका में दास प्रथा की सनापती हुई थी और मैंने आपको उपर बताया कि इसी के लिए अमेरिका में सिविल वार भी हुआ था और इसी दास प्रथा के कारण जो वहां के सबसे ज़्यादा चर्चिद राश्पती में से एक थे अब्राहम लिंकन जी उनका भी निधर हुआ था यानि कि उनकी हत्यां कर दी गई थी अमेरिका में कुल मिलाकर के 50 राज्य हैं यह मैंने आपको पहले ही बताया जिसमें छेत्रफल के द्रिश्टकोंट से सबसे बड़ा है अलास्का और कलिफोर्निया जनसंख्या के द्रिश्टकोंट से सबसे बड़ा है अलास्का की अगर हम लोग बात करती हैं तो यह रूस क खरीदा था तो उस समय अमेरिका के राश्पती कौन थे उनका नाम आपको नीचे comment में बताना है, और किस वरसे खरीदा गया था यह भी आपको नीचे comment कमेंड में बताना है, बाकि इस वीडियो में जो भी महत्मूर में पोच सकते हैं थैंक्स फर वाचिंग जै हिंद जै भारत और सबसे जरूरी पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत